आपके अंतिम संस्कार के बाद क्या होगा? कुछ ही घंटों में रोने की आवाज़ पूरी तरह से बंद हो जाएगी। रिश्तेदारों के लिए खाना बनवाने या मंगवाने में जुट जाएगा आपका परिवार। कुछ पुरुष सोने से पहले चाय की दुकान पर टहलने निकल जाएंगे। कोई रिश्तेदार आपके बेटे या बेटी से फ़ोन पर बात करेगा कि आपात स्थिति के कारण वह व्यक्तिगत रूप से नहीं आ पा रहा है। और तो और, इधर आपका मृत शरीर चिता पर जल रहा होगा, उधर आपको अंतिम विदाई देने आए लोगों में से कोई फ़ोन पर किसी से बात कर रहा होगा, कोई व्हाट्सएप, फेसबुक पर व्यस्त होगा, कुछ लोग दूर झुंड बनाकर घर, परिवार, व्यवसाय, खेल की बात कर रहे होंगे। अगले दिन रात के खाने के बाद कुछ रिश्तेदार कम हो जाएंगे और कुछ लोग सब्जी में पर्याप्त नमक नहीं होने की शिकायत कर रहे होंगे। भीड़ धीरे धीरे छटने लगेगी। आपका कार्यालय या आपकी दुकान आपकी जगह लेने के लिए किसी और को ढूंढने में जल्दबाजी करेगी। महीने के अंत तक आपका जीवन साथी कोई कॉमेडी शो देखकर हंसने लगेगा। सबका जीवन सामान्य हो जाएगा। आपको इस दुनिया में आश्चर्यजनक गति से भुला दिया जाएगा। इस बीच आपकी प्रथम वर्ष पुण्यतिथि भव्य तरीके से मनाई जाएगी। पलक झपकते ही साल बीत गए और आपके बारे में बात करने वाला कोई नहीं है। एक दिन बस पुरानी तस्वीरों को देखकर आपका कोई बेहद करीबी आपको याद कर सकता है। लोग आपको आसानी से भूलने का इंतज़ार कर रहे हैं। फिर आप किसके लिए दौड़ रहे हो और आप किसके लिए चिंतित हैं? कि आप अपने घर, परिवार, रिश्तेदार को संतुष्ट करने के लिए जीवन जी रहे हैं। जिंदगी एक बार की ही होती है, बस इसे जी भर के जी लो और जितना हो सके जिंदगी के परम उद्देश्य के निकट पहुंचने की कोशिश करो।